स्टूडेंट्स, सामान्य ज्ञान यानी जनरल स्टडी विषय में आज हमारा टॉपिक भूगोल के एक विषय पर है जिसका नाम है भारत की मिट्टियां। स्टूडेंट्स, मिट्टियों का अध्ययन करने वाले विज्ञान को पेडोलॉजी विज्ञान यानी मृदा विज्ञान कहा जाता है। Students, Indian Council of Agriculture Research यानी भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद दिल्ली ने भारत की मिट्टियों को जलवायु, वर्षा और प्रवाह प्रणाली के अंतर्गत आठ भागों में विभाजित किया है, जिसमें सबसे पहले आती है जलोढ़ मिट्टी। इसे हम इंग्लिश में एलुवियल सॉइल भी कह सकते हैं। भारत के उत्तरी भाग में जलोढ़ मिट्टी का बहुत ही विस्तार है। भारत के कुल क्षेत्रफल का बाईस पॉइंट सोलह, बाईस पॉइंट एक छह, जिसको हम कह सकते हैं स्टूडेंट्स, बाईस पॉइंट एक छह क्षेत्रफल में इसका विस्तार है। यह मिट्टी पंजाब, उत्तरी पूर्वी राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तरी बिहार, पश्चिमी बंगाल, असम में ब्रह्मपुत्र घाटी, गुजरात, पूर्वी व पश्चिमी सागर तटीय मैदानों में लगभग सात पॉइंट छह आठ लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में मिलती है। स्टूडेंट्स, इस मिट्टी में चूना, सोडियम, पोटास तथा फास्फोरस की मात्रा अत्यधिक होती है। स्टूडेंट्स, इस मिट्टी को जलोढ़ मिट्टी के साथ-साथ हम दोमट मिट्टी भी कहते हैं। पूछ लिया जाता है किस मिट्टी का दूसरा नाम जलोढ़ मिट्टी है या किस मिट्टी का दूसरा नाम दोमट मिट्टी है। स्टूडेंट्स, इस मिट्टी में बालू की प्रधानता होती है। इस मिट्टी में मोटी बालू तथा कंकड़ पत्थर भी पाए जाते हैं। जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की होती है स्टूडेंट्स, पुरानी जलोढ़ मिट्टी और नई जलोढ़ मिट्टी। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को हम बांगर तथा नई जलोढ़ मिट्टी को हम खादर कहते हैं। जलोढ़ को कांप मिट्टी भी कहा जाता है। कांप जैसे हम देखते हैं कि जहां पर गांव में पानी झोड़ों में पानी भर जाता है, जोहड़ में पानी भर जाता है, वहाँ पर पानी के सूखने के बाद एक मिट्टी रह जाती है जिसमें परतें अलग-अलग दिखाई देती हैं, मिट्टी अलग-अलग टुकड़ों में फट जाती है और जब वो गीली होती है तो उस मिट्टी से अन्य प्रकार के भिन्न-भिन्न प्रकार के बर्तन भी बनाए जाते हैं। तो स्टूडेंट्स, जलोढ़ मिट्टी को कांप मिट्टी भी कहा जाता है, ये हमें याद रखना चाहिए। जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की होती है, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को हम बांगर और नई जलोढ़ मिट्टी को हम खादर भी कहते हैं। स्टूडेंट्स, इसके बाद हम आते हैं नंबर दो पर, लेटराइट मिट्टी। लेटराइट मिट्टी का क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल भारत में 2.62% है। यह मिट्टी ईंट के समान दिखाई देती है। इस मिट्टी को लेटराइट मिट्टी कहा जाता है। यह मिट्टी मानसूनी वर्षा के उष्णकटिबंधीय प्रदेश की विशेष मिट्टी है। पूछ लिया जाता है कि मानसूनी वर्षा के उष्णकटिबंधीय प्रदेश की मिट्टी को कौन सी मिट्टी कहा जाता है? लेटराइट मिट्टी। स्टूडेंट्स, हमें याद रखना चाहिए। भारत में यह मिट्टी लगभग 1.22 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है। यह मिट्टी दक्षिणी महाराष्ट्र और मालाबार के तट की पहाड़ियों पर पाई जाती है। इस मिट्टी का विस्तार राजमहल की पहाड़ियों में, बिहार में, ग्वालियर, पन्ना व रीवा यानी मध्य प्रदेश में और भारत के पूर्वी घाट का अधिकांश भाग व मेघालय, उड़ीसा, कर्नाटक और दक्षिणी महाराष्ट्र इस मिट्टी के क्षेत्र विस्तार में आते हैं। यह मिट्टी एलुमिना और लोहे के ऑक्साइड के मिश्रण से बनती है। इसमें सिलिका का अभाव होता है, इसमें सिलिका नहीं होती। स्टूडेंट्स, इसमें चूना, पोटास व फास्फोरस एसिड की बहुत कमी हो रहती है, इसलिए इस मिट्टी को उपजाऊ मिट्टी नहीं कहा जा सकता। तो पूछा जा सकता है निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी अत्यधिक उपजाऊ नहीं है? लेटराइट मिट्टी। चाय की फसल के लिए यह मिट्टी उपयुक्त मिट्टी कही जा सकती है। स्टूडेंट्स, इसके बाद में हम आते हैं काली मिट्टी पर। इस मिट्टी का निर्माण लावा की तोड़फोड़, जब लावा निकलता है, जब भूमि के भूगर्भ से लावा निकलता है तो उस लावे की सेलों की तोड़फोड़ की प्रक्रिया से इस मिट्टी का निर्माण होता है। इसे रेगर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। स्टूडेंट्स, इस मिट्टी का विस्तार 29.69% भारतीय क्षेत्र में इस मिट्टी का विस्तार है।
स्टूडेंट्स, इसमें रासायनिक तथा खनिज तत्वों का बाहुल्य पाया जाता है, इसलिए इसका रंग काला होता है। यह मिट्टी कपास की फसल के लिए अत्यंत उपयोगी होती है, इसीलिए इसको कपासी मिट्टी और रेगर मिट्टी भी कहा जाता है। इस मिट्टी का विस्तार महाराष्ट्र व गुजरात के अधिकांश भाग में है। पश्चिमी मध्य प्रदेश, पश्चिमी आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और उत्तरी कर्नाटक में यह मिट्टी विस्तृत है। स्टूडेंट्स, उसके बाद में हम आते हैं लाल मिट्टी पर। यह मिट्टी मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड से लेकर दूर दक्षिण तक पाई जाती है। इसका क्षेत्रफल लगभग दो लाख वर्ग किलोमीटर में है। इसका निर्माण रवेदार आग्नेय व कायांतरित रूपांतरित, जिसको हम कह सकते हैं, शैलों के विखंडन से होता है। इसका भारत में क्षेत्र विस्तार 28% भाग पर है। यह मिट्टी आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ के रीवा, सतना, पन्ना और छतरपुर व रायगढ़ जिलों में व झारखंड के संथाल परगना, छोटा नागपुर के पठार, पश्चिमी बंगाल के वीरभूमि, वर्धमान, बांकुरा और मिदनापुर जिलों में, मेघालय की जैंतिया, गारो खासी पहाड़ियों में, राजस्थान के अरावली पर्वत के पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी क्षेत्रों में, उदयपुर, चित्तौड़, भीलवाड़ा और बांसवाड़ा तथा दक्षिणी पूर्वी महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु के कुछ भागों में इस मिट्टी का विस्तार मिलता है। स्टूडेंट्स, इस मिट्टी में लोहे के अंशों की प्रधानता होती है, इसीलिए इस मिट्टी का रंग लाल है। कई बार इस मिट्टी का रंग भूरा, चॉकलेटी, पीला अथवा काला भी हो जाता है, क्योंकि ग्रेनाइट आदि चट्टानों से बनने के कारण ही चट्टान के चॉकलेट रंग वाले खनिजों के कण इसमें पाए जाते हैं। इस मिट्टी में नाइट्रोजन, फास्फोरस और ह्यूमस की कमी होती है। कई बार ये प्रश्न पूछ लिया जाता है कि कौन सी मिट्टी में नाइट्रोजन व फास्फोरस की कमी पाई जाती है, तो हमें याद रखना चाहिए कि लाल मिट्टी में नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी पाई जाती है। इस मिट्टी में मुख्यतः मोटे अनाज, दलहन और तिलहन की कृषि की जाती है। तो पूछ लिया जाता है कि मोटे अनाज, दलहन और तिलहन की खेती मुख्यतः किस प्रकार की मिट्टी में की जाती है। तो स्टूडेंट्स, इसके बाद में हम आते हैं नंबर पांच पे। नंबर पांच पे आती है लवण से युक्त और अक्षार युक्त मिट्टी, यानी बेस जिसको हम कहते हैं, लवण मिश्रित या अक्षार से युक्त मिट्टी।
क्षारयुक्त मिट्टी में सोडियम व कैल्शियम तत्वों का मिश्रण रहता है, जबकि लवणयुक्त मिट्टी में नाइट्रोजन के लवण मिश्रित रहते हैं। इसे ऊसर भूमि भी कहा जाता है। स्टूडेंट्स, इस प्रकार की मिट्टी जो है वो भारत में इसका क्षेत्रीय विस्तार जो है 1.29% है। इस मिट्टी की उर्वरता नहीं होती, ये मिट्टी बंजर भूमि कहलाती है। इस मिट्टी से बनी भूमि बंजर भूमि कहलाती है क्योंकि इसमें जीवाश्म आदि की प्रधानता नहीं होती। जिस मिट्टी में जीवाश्म होते हैं वह मिट्टी अत्यधिक उपजाऊ होती है। यह देश के लगभग सभी जलवायु प्रदेश में फैली हुई मिट्टी है। उसके बाद में आते हैं हल्की काली और जिसको हम दलदली मिट्टी भी कह सकते हैं स्टूडेंट्स। यह नम भागों में मुख्यतः केरल में पाई जाती है। जिन क्षेत्रों में वनस्पति के अंश, जीवाणु आदि की अधिकता होती है, ये मिट्टी वहां की मिट्टी होती है, हल्की काली होती है। दलदली मिट्टी उड़ीसा के तटीय भागों, पश्चिमी बंगाल तथा सुंदरवन के सीमित भागों, उत्तरी बिहार और तमिलनाडु के दक्षिणी पूर्वी तटों तक फैली हुई है। बाद में आते हैं हम पर्वतीय मिट्टी पर, माउंटेन सॉइल हम इसे कह सकते हैं। यह मिट्टी हिमालय क्षेत्र में पाई जाती है। इसका विस्तार सिक्किम, गढ़वाल व कुमाऊं क्षेत्र, उत्तराखंड का जो इलाका है, पश्चिमी बंगाल का उत्तरी भाग यानी जिसे हम दार्जिलिंग क्षेत्र भी कह सकते हैं, और अरुणाचल प्रदेश आदि राज्यों में इसका विस्तार है। इस मिट्टी के कण बड़े और कंकड़ व पत्थर के टुकड़े मिश्रित होते हैं। इस मिट्टी में बड़े-बड़े कण, कंकड़ व पत्थर के टुकड़े शामिल होते हैं। इस मिट्टी के क्षेत्रीय उपभागों के रूप में चाय मिट्टी, चना वाली मिट्टी और टर्सरी मिट्टी और आग्नेय मिट्टी प्रदेश भी शामिल हैं। इस मिट्टी के क्षेत्रीय विस्तार में चाय मिट्टी और चने वाली मिट्टी और आग्नेय मिट्टी प्रदेश भी शामिल हैं। इसके बाद में हम आते हैं रेतीली मिट्टी, या इसको हम मरुस्थली मिट्टी भी कह सकते हैं स्टूडेंट्स, इंग्लिश में इसको डेजर्ट सॉइल कहते हैं। इसका विस्तार 144 लाख हेक्टेयर भूभाग पर है। सिंचाई के साधन उपलब्ध होने पर यहाँ कृषि की जा सकती है। अगर सिंचाई के साधन यहाँ उपलब्ध हों तो कृषि बड़ी आसानी से की जा सकती है। इसमें नाइट्रोजन, जीवांश तथा अन्य पोषक तत्वों की हमेशा कमी रहती है। रेतीली और मरुस्थलीय मिट्टी राजस्थान के पश्चिमी भाग, पंजाब के दक्षिणी पश्चिमी भाग, हरियाणा के पश्चिमी भाग और गुजरात के उत्तरी भाग में पाई जाती है और इस मिट्टी का भारत में क्षेत्रीय विस्तार 6.13% है। तो स्टूडेंट्स, इस प्रकार से तरह-तरह से कॉम्पिटिटिव और एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछ लिए जाते हैं और बहुत से प्रश्न निकलकर इसमें आते हैं, जिसमें मैं कुछ प्रश्न आपके सामने पहले भी रख चुका हूं, लेकिन बहुत से प्रश्न मैं आपके सामने इसमें रखना चाहता हूं कि कई बार पूछ लिया जाता है कि कौन सी मिट्टी में चूना, सोडियम और पोटास तथा फास्फोरस की पर्याप्त मात्रा होती है। तो स्टूडेंट्स, जलोढ़ मिट्टी में चूना, सोडियम, पोटास और फास्फोरस की मात्रा होती है। कौन सी मिट्टी कृषि फसलों के लिए सर्वाधिक उपयोगी है? तो आपको याद रखना चाहिए जलोढ़ मिट्टी और दोमट मिट्टी विभिन्न प्रकार की कृषि फसलों के लिए बहुत ही उपयोगी मिट्टी है। स्टूडेंट्स, कई बार पूछ लिया जाता है कि चाय के लिए कौन सी मिट्टी जो है उपयुक्त है, तो लेटराइट मिट्टी चाय की फसल के लिए उपयुक्त मिट्टी मानी जाती है। ये पूछ लिया जाता है कि किस मिट्टी में सिलिका का अभाव रहता है, तो लेटराइट मिट्टी एक ऐसी मिट्टी है जिसमें एलुमिना और लोहे ऑक्साइड के मिश्रण तो होते हैं, लेकिन सिलिका का अभाव इसमें रहता है। स्टूडेंट्स, कौन सी मिट्टी जो है मानसूनी वर्षा के उष्णकटिबंधीय प्रदेश की मिट्टी कही जाती है? तो लेटराइट मिट्टी ऐसी मिट्टी है। किस मिट्टी का रंग ईंट के समान दिखाई देता है? तो यह मिट्टी लेटराइट मिट्टी ही होती है जिसका रंग ईंट के समान दिखाई देता है। पूछा जा सकता है को कौन सी मिट्टी का विस्तार क्षेत्र 22.16 भारतीय क्षेत्र में आता है, तो ये जलोढ़ मिट्टी है जिसका विस्तार क्षेत्र 22.16 है। इस प्रकार से पूछा जा सकता है स्टूडेंट्स कि कौन सी मिट्टी अधिक समय तक नमी को धारण किए रहती है, तो काली मिट्टी ऐसी मिट्टी है जो अत्यधिक समय तक पानी की नमी को धारण किए रहती है। पूछ लिया जाता है कि काली मिट्टी का रंग काला क्यों होता है? काली मिट्टी का रंग काला इसलिए होता है क्योंकि इसमें रासायनिक तथा खनिज तत्वों की अधिकता पाई जाती है। पूछ लिया जाता है कौन सी मिट्टी कपास की उपज के लिए सर्वाधिक उपयोगी मानी जाती है, तो ये कपास के लिए उपयोगी माने जाने वाली मिट्टी काली मिट्टी है स्टूडेंट्स। किस मिट्टी का दूसरा नाम रेगर मिट्टी है या कपास मिट्टी है, तो काली मिट्टी को ही रेगर या कपासी मिट्टी कहा जाता है। पूछ लिया जाता है कि किस प्रकार की मिट्टी में नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी होती है, तो हमें याद रखना चाहिए नाइट्रोजन और फास्फोरस की कमी लाल मिट्टी में होती है। स्टूडेंट्स, कई बार प्रश्न पूछा गया है कि मेघालय की खासी, जैंतिया और गारी पहाड़ियों में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, तो लाल मिट्टी हमें याद रखना चाहिए। किस मिट्टी का विस्तार क्षेत्र 28% भारतीय भाग में फैला हुआ है, तो ये मिट्टी लाल मिट्टी है जिसका विस्तार क्षेत्र 28% भारतीय भाग में फैला हुआ है। इस प्रकार से स्टूडेंट्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि आने वाले कॉम्पिटिटिव और एंट्रेंस व अन्य एग्जाम्स में हमारा ये टॉपिक आपके लिए हर तरह से बहुमूल्य और उपयोगी साबित होगा।